नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि न्यूलोरा टैबलेट का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, न्यूलोरा टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और न्यूलोरा टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि न्यूलोरा टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए और यह भी जानेंगे कि न्यूलोरा टैबलेट का असर कितनी देर में शुरू होता है और कितनी देर तक न्यूलोरा टैबलेट का असर रहता है। न्यूलोरा एक ब्रांड नेम है। न्यूलोरा टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन लोराजेपाम होता है। neulora tablet 1 mg और 2 mg की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। न्यूलोरा टैबलेट का उपयोग एंजाइटी यानी चिंता व तनाव को दूर करने के लिए किया जाता है। न्यूलोरा टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आती है, इसलिए जिन व्यक्तियों को नींद कम आती है या नींद नहीं आती है उन व्यक्तियों को भी डॉक्टर न्यूलोरा टैबलेट को लेने की सलाह दे सकते हैं। इसके अलावा पैनिक डिसऑर्डर होने पर भी न्यूलोरा टैबलेट का उपयोग किया जाता है। पैनिक डिसऑर्डर होने पर व्यक्ति बहुत ज्यादा भयभीत और डरा हुआ रहता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि न्यूलोरा टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। न्यूलोरा टैबलेट की वजह से कुछ परसेंट व्यक्तियों में कुछ साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, सिरदर्द होना, मुंह में सूखापन होना, नींद अधिक आना, चक्कर आना, घबराहट होना और दिल की धड़कन तेज हो सकती है। इसके अलावा न्यूलोरा टैबलेट की वजह से याददाश्त कमजोर होना, शरीर में थकान व सुस्ती रहना, दस्त या कब्ज की समस्या हो सकती है। न्यूलोरा टैबलेट की वजह से शरीर का वजन ज्यादा भी हो सकता है और शरीर का वजन कम भी हो सकता है। न्यूलोरा टैबलेट की वजह से ब्लड प्रेशर कम हो सकता है। न्यूलोरा टैबलेट को लेना बंद करने के बाद कुछ व्यक्तियों में नींद न आने की समस्या पहले से भी ज्यादा गंभीर हो सकती है। महिलाओं में न्यूलोरा टैबलेट की वजह से उनके मासिक धर्म अनियमित हो सकते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे कि न्यूलोरा टैबलेट को कैसे लेना रिकमेंडेड होता है। न्यूलोरा टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है। आमतौर पर 12 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर न्यूलोरा 1 mg tablet से लेकर न्यूलोरा 2 mg tablet को पर डे के हिसाब से डोज को 2 बार में डिवाइड करके या रात को सोते समय एक बार में भी लेने की सलाह दे सकते हैं। न्यूलोरा टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना व चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। ज्यादातर व्यक्तियों में न्यूलोरा टैबलेट को लेने के बाद एक घंटे से लेकर दो घंटे के अंदर न्यूलोरा टैबलेट का असर दिखना शुरू हो जाता है और न्यूलोरा टैबलेट का असर छह घंटे से लेकर आठ घंटे तक रह सकता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि न्यूलोरा टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए। न्यूलोरा टैबलेट को लेने के बाद शराब का सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि न्यूलोरा टैबलेट के साथ शराब का सेवन करने की वजह से सीरियस साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और नींद आने की समस्या बहुत ज्यादा गंभीर हो सकती है। न्यूलोरा टैबलेट को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करनी चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यकता होती है, क्योंकि न्यूलोरा टैबलेट को लेने के बाद नींद अधिक आती है। लगातार 12 सप्ताह से अधिक न्यूलोरा टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं है, क्योंकि लंबे समय तक न्यूलोरा टैबलेट को लेने से न्यूलोरा टैबलेट की आदत पड़ सकती है। आंखों में नैरो एंगल ग्लूकोमा होने पर और रेस्पिरेटरी डिप्रेशन होने पर न्यूलोरा टैबलेट को लेना रिकमेंडेड नहीं होता है, इसलिए इन कंडीशंस में डॉक्टर की सलाह के बिना न्यूलोरा टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए न्यूलोरा टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित व रिकमेंडेड नहीं है। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका न्यूलोरा टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।